जब मैं छोटी थी तो गिनती गिनने के लिए और जोड़ने के लिए चीज़ों को मैं अपनी उंगलियों का इस्तेमाल करती थी। जैसे कि अगर मेरे पास एक पेंसिल होती थी तो मैं एक उंगली निकालती थी इस तरीके से, और एक उंगली का मतलब होता था कि मेरे पास एक पेंसिल है। अगर मेरे पास दो पेंसिल्स होती थी तो मैं कुछ दो उंगलियां निकाल लेती थी, और दो ऐसी उंगलियां या फिर दो ऐसे निशान अगर हम अपनी कॉपी पे बना दें तो ये बताता था कि मेरे पास दो पेंसिल्स हैं। इसी तरह से अगर मेरे पास तीन पेंसिल्स होती तो मैं यहाँ पर तीन उंगलियां निकालती या फिर अपनी कॉपी पे ऐसी तीन लाइन बना देती छोटी-छोटी और ये बताती कि मेरे पास कुल तीन चीज़ें या फिर तीन पेंसिल्स हैं। तो हमारा ये जो तरीका है जहाँ पे हम एक-एक चीज़ को एक-एक लाइन से इंडिकेट कर रहे हैं और फिर इन तीनों को एक साथ रख दे रहे हैं, जो हमें बता रहा है कि हमारे पास कुल कितनी चीज़ें हैं, इसे हम एडिटिव एडिशन कहते हैं। ये हमारा एडिटिव तरीका है, यानी कि हमारे पास जितनी चीज़ें होंगी हम उतनी चीज़ों को अगर बना दें और अगर कुल उन चीज़ों को गिन लें तो हमें पता चल जाएगा कि हमारे पास कुल कितनी चीज़ें हैं। और इसी एडिटिव तरीके का इस्तेमाल किया जाता है रोमन न्यूमरल्स में भी। तो अगर मुझे वन को रिप्रेजेंट करना है रोमन number system में, तो पहले तो हम अपनी इस टेबल में देख लेते हैं कि क्या वन के लिए हमारे पास कोई सिंबल है। तो वन के लिए हमारे पास ये आई वाला सिंबल है। तो रोमन सिस्टम में वन को हम आई से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, हमें ये टेबल से ही मिल जा रहा है हमारे। फिर टू को अगर हमें रिप्रेजेंट करना होगा तो टू का मतलब होता है कि हमारे पास दो बार वन है, यानी कि टू को रिप्रेजेंट करने के लिए रोमन number system में हम दो आईज लिख देंगे। दो आईज का मतलब होगा कि हमारे पास टू है। इसी तरीके से थ्री को रिप्रेजेंट करने के लिए हम यहाँ पर थ्री आईज लिख देते हैं इस तरीके से। और फोर को रिप्रेजेंट करने के लिए रोमन number system में हमें फोर आईज लिख देने चाहिए इस तरीके से। लेकिन यहाँ पर आके चीज़ें थोड़ी बदल जाती हैं। फोर को हम Roman numbers में कैसे लिखेंगे इसके बारे में हम थोड़ी देर में बात करेंगे। ये क्वेश्चन मार्क मैंने डाल दिया है यहाँ पे। तो फाइव को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें फाइव आईज बना देने चाहिए इस तरीके से। अगर मुझे उंगलियों से दिखाना होता फाइव को तो मैं अपनी पांच उंगलियां निकाल लेती। लेकिन फाइव आईज बनाने से हमारा ये जो नंबर है ये पढ़ने में थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। यहाँ पे काफ़ी सारे आईज आ गए हैं हमारे पास। और हम ये भी देख सकते हैं कि हमारी ये जो टेबल है यहाँ पर फाइव के लिए हमने अपना ये वाला सिंबल लिया है। तो फाइव को हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं वी से। तो अब सिक्स को कैसे लिखा जाए? तो सिक्स को लिखने के लिए हम अपने इस टेबल में उस नंबर को ढूंढेंगे जो कि सिक्स के सबसे ज़्यादा पास हो, या फिर हम इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि हमें वो नंबर चाहिए यहाँ पे जो कि सिक्स से थोड़ा सा छोटा हो बस। तो अगर हम इस टेबल में अपने फाइव और टेन को देखें तो सिक्स हमारा फाइव और टेन के बीच में आना चाहिए और फाइव ये सिक्स से थोड़ा छोटा है, ये ज़्यादा करीब है सिक्स के।
तो सिक्स को लिखने के लिए हम अपने एडिटिव एडिशन वाली चीज़ का इस्तेमाल करेंगे। तो सिक्स को हम ऐसे सोच सकते हैं कि हमारे पास एक फाइव है और अगर हम फाइव में एक वन और जोड़ दें तो हमें सिक्स मिल जाना चाहिए। और यही हमारे रोमन number system में सिक्स को रिप्रेजेंट करता है। वी और आई का मतलब होता है सिक्स। इसी तरीके से सेवन का मतलब हो जाएगा कि अगर मैं फाइव में टू और जोड़ दूँ, एट को लिखने के लिए हम वी के आगे तीन आईज लगा सकते हैं और अगर नाइन को लिखना होगा तो वी के आगे हमें चार आईज लगा देने चाहिए। लेकिन यहाँ भी ऐसा नहीं होता है, तो हमें चार आईज का इस्तेमाल नहीं करना है, हमें यहाँ पर इसे किसी और तरीके से लिखना है और वो तरीका क्या होगा इसके बारे में हम थोड़ी देर में देखेंगे। और अगर टेन की बात की जाए तो टेन को लिखने के लिए इस टेबल में पहले से हमारे पास ये एक्स वाला सिंबल है, यानी कि टेन को हम Roman numbers में एक्स से लिखते हैं। तो चलिए एक एग्जाम्पल देखते हैं और एक रोमन नंबर को लिखना ट्राई करते हैं। मान लेते हैं कि मेरे पास है 23 और मुझे रोमन number system में इसे लिखना है। तो इसे लिखने के लिए मैं अपने 23 को अपने इस टेबल में कहाँ पर लोकेट कर सकती हूँ? मेरा 23 ये 10 और 50 के बीच में कहीं आना चाहिए और 23 से छोटा रोमन नंबर है 10। तो अगर मैं अपने इस 23 को तोड़ सकूँ कुछ टेंस में तो शायद यहाँ पर मेरा काम हो जाएगा। तो 23 को हम लिख सकते हैं कि ये बराबर है 20 में 3 जोड़ने के। तो ये हो गया मेरा 23। तो अगर मेरे पास अगर मेरे पास मान लेते हैं एक एक्स है तो ये तो 10 के बराबर है, लेकिन हमें तो 20 चाहिए। तो अगर मैं 10 में एक और 10 जोड़ दूं तो मुझे 20 मिल जाना चाहिए। यहाँ पर x के बगल में x लिखने का मतलब है कि हम 10 में 10 जोड़ दे रहे हैं, क्योंकि हमें मालूम है कि Roman numbers हमारे एडिटिव एडिशन को फॉलो करते हैं। तो दो एक्सेस लिखने का मतलब है कि हम 10 में 10 जोड़ रहे हैं। तो ये रिप्रेजेंट करता है 20 को, लेकिन हमें तो 23 चाहिए। तो 23 को कैसे लिखा जाए? हमने 20 तो लिख लिया है, अगर हम इस 20 में 3 और जोड़ दें तो हमें 23 मिल जाएगा और 3 को हम तीन आईज से रिप्रेजेंट करते हैं। तो अगर मैं इन दो एक्सेस के आगे तीन आईज और लगा दूं इस तरीके से, तो ये हो जाना चाहिए 23 के बराबर। यहाँ इसका मतलब है कि हमने 10 और 10 जोड़ा और फिर इसमें हमने तीन वंस और जोड़ दिए और यही हमारे Roman numbers को लिखने का तरीका है, जहाँ पर हम नंबर्स को आपस में ऐड करके उन्हें रोमन नंबर के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो अगर हमें इस चीज़ का उल्टा करने को कहा गया होता, यानी कि अगर मेरे पास ये रोमन नंबर होता और मुझे इसे अपने इस नॉर्मल हिंदू अरबिक नंबर में बदलना होता, तो हम कैसे करते?
तो हम यहाँ पे देख सकते थे कि हमारे पास एक x और एक x और है, यानी कि हमारे पास एक टेन है और इस टेन में हम एक और टेन जोड़ रहे हैं। और फिर तीन आइस का मतलब है कि हमें तीन वन और जोड़ने हैं। तो अगर हम इन सभी को आपस में जोड़ देंगे तो यहाँ से हमें टेन प्लस टेन ट्वेंटी और one plus one plus one three, twenty plus three यानी कि ट्वेंटी थ्री मिलता है। तो अभी तक हमने जितने भी Roman numbers देखे हैं, ध्यान देने वाली बात यह है कि उन सभी में हमारे बड़े वाले डिजिट्स पहले आते हैं हमारे छोटे वाले डिजिट से। यहाँ पर 23 में हमारे एक्सेस जिनकी वैल्यू ज़्यादा है आईज से, ये पहले आए हैं और इसके बाद हमने अपने आईज को लिखा हुआ है। इसी तरीके से अगर आप यहाँ कोई नंबर देख लें, अगर आप सेवन ले लें तो सेवन में हमने पहले v लिखा है। V की वैल्यू होती है फाइव और ये i से ज़्यादा होती है, इसलिए पहले हम v को लिखते हैं और उसके बाद हम अपने छोटे वाले डिजिट्स यानी कि आईज को लिखते हैं। और जनरली Roman numbers को लिखने के लिए यही चीज़ की जाती है। हम पहले अपने बड़े वाले डिजिट को लिखते हैं और बड़े डिजिट्स को फॉलो करते हैं हमारे छोटे वाले डिजिट्स। लेकिन एक स्पेशल केस भी होता है जहाँ पर हम ऐसा नहीं करते हैं। तो हमने थोड़ी देर पहले बात करी थी कि फोर को लिखने के लिए हम फोर आईज का इस्तेमाल नहीं करते, और ऐसा इसलिए नहीं करते क्योंकि ये काफ़ी बड़ा हो जाता है और इसे लिखना मुश्किल होते चला जाता है और लोगों को जो चीज़ जल्दी एक्सप्रेस की जा सके वो ज़्यादा पसंद होती है। तो फोर को जब लिखने की बारी आई तो पुराने लोगों ने सोचा होगा कि फोर को फोर आईज लिखने के बजाय हम ऐसे सोच सकते हैं कि अगर मेरे पास फाइव से एक नंबर कम है तो, यानी कि अगर मेरे पास फाइव है और अगर इस फाइव में से मैं एक घटा दूं तो मुझे फोर मिल जाना चाहिए। और इस घटाने को दिखाने के लिए हम इस v के लेफ्ट में i को लिखते हैं। और ये पहली बार है कि किसी बड़े नंबर के लेफ्ट में हमारा छोटा नंबर आ रहा हो। और जब भी, भी कोई नंबर आपको ऐसा दिखे Roman number system में कि किसी बड़े नंबर के लेफ्ट में छोटा नंबर हो, तो ऐसी जगहों पे हम एडिटिव नहीं बल्कि सब्ट्रैक्टिव तरीके का इस्तेमाल करते हैं। हम यहाँ पर फाइव में से वन सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं। और इसी तरीके से नाइन को हम सोच सकते हैं कि अगर हमारे पास टेन है और अगर टेन में से हम एक कम कर दें तो ये रिप्रेजेंट करेगा नाइन को। और ये जो सब्ट्रैक्टिव तरीका है Roman numbers को लिखने का, ये काफ़ी कम इस्तेमाल किया जाता है। ये काफ़ी रेयर है एडिटिव मेथड के कंपैरिजन में। तो फोर और नाइन की जगह मैं यहाँ इनके Roman numbers लिख देती हूँ और फिर हम देखेंगे कि ये जो सब्ट्रैक्टिव तरीका है ये कहाँ इस्तेमाल होता है।
तो जब भी भी हमारे पास कोई भी नंबर हो जिसमें कि फोर और नाइन का इस्तेमाल हो रहा हो या फिर फोर और नाइन के मल्टीपल्स हों, तो उन्हीं जगहों पे हम इस सब्ट्रैक्टिव तरीके का इस्तेमाल करते हैं। मेरे कहने का मतलब है कि अगर हमारे पास फोर एंड नाइन है तो हम कैसे लिखेंगे हमें मालूम है। अगर मेरे पास फोर्टी और नाइन्टी है तो हम इस तरीके का इस्तेमाल करेंगे। अगर मेरे पास फोर हंड्रेड और नाइन हंड्रेड है तो हम इस तरीके का इस्तेमाल करेंगे। चलिए थोड़ा सा इसे और समझ लेते हैं। तो फोर को हम आई वी से लिखते हैं, ये तो हम समझ चुके हैं। नाइन को लिखने के लिए हम आई एक्स लिखते हैं। अब अगर मुझे फोर्टी लिखना हुआ और फोर्टी को लिखने के लिए अगर मैं फिफ्टी में से टेन सब्ट्रैक्ट कर दूं तो मुझे मिलेगा फोर्टी। तो ये नंबर हमारा फोर्टी को रिप्रेजेंट करेगा। इसी तरीके से नाइन्टी को लिखने के लिए अगर मैं हंड्रेड में से टेन घटा दूं, यानी कि अगर मेरे पास है हंड्रेड यानी कि सी, और इसके लेफ्ट में अगर मैं एक्स लिख दूं, यानी कि बड़े नंबर के लेफ्ट में छोटा नंबर लिखने का मतलब है घटाना, तो ये रिप्रेजेंट करता है हंड्रेड माइनस टेन यानी कि नाइन्टी को। इसी तरीके से फोर हंड्रेड को लिखने के लिए हम अपने फाइव हंड्रेड में से अगर हंड्रेड को घटा दे तो, यानी कि ये रिप्रेजेंट करता है फोर हंड्रेड को। और नाइन हंड्रेड की बात की जाए तो अगर हम थाउजेंड में से हंड्रेड घटा दें, अगर हमारे पास थाउजेंड है और इसके लेफ्ट में मैं सी लिख दूं तो इसका मतलब हो जाएगा नाइन हंड्रेड। तो मान लेते हैं कि अगर मेरे पास है सेवेंटी नाइन, तो सेवेंटी नाइन को हम कैसे लिखेंगे Roman numbers में? तो सेवेंटी नाइन को लिखने के लिए हम इसे तोड़ लेते हैं। चलिए, तो सेवेंटी नाइन को मैं लिख सकती हूँ कि ये बराबर है सेवेंटी, ये बराबर है सेवेंटी प्लस नाइन के। तो सेवेंटी को लिखने के लिए अगर मैं फिफ्टी में दो बार टेन जोड़ दूँ तो, यानी कि अगर मैं लिखूं एल और इसके आगे एक्स एक्स, तो ये नंबर हो जाएगा सेवेंटी। हमने बड़े वाले डिजिट के आगे दो छोटे डिजिट्स लिखे हैं, इसका मतलब है कि हम इन तीनों को ऐड कर रहे हैं। और नाइन को हम आई एक्स लिख सकते हैं। तो अगर मैं इसके आगे आई एक्स और लिख दूं तो इसका मतलब है कि हम सेवेंटी में जोड़ रहे हैं नाइन को। चलिए एक आखिरी एग्जाम्पल और ले लेते हैं। मान लेते हैं कि मेरे पास है फोर्टी नाइन और इसे मुझे रोमन नंबर में लिखना है। और हो सकता है कि इसे देखकर आपका मन तुरंत कहे कि फोर्टी नाइन ये तो फिफ्टी से एक कम होता है। तो अगर मैं अगर मैं एल ले लूं और इसके लेफ्ट में अगर मैं आई लिख दूं तो ये रिप्रेजेंट करना चाहिए फोर्टी नाइन को, ये होना चाहिए फिफ्टी माइनस वन। लेकिन ऐसा बिल्कुल गलत होगा, क्योंकि अभी-अभी मैंने आपको बताया कि हम अपने इस सब्ट्रैक्टिव तरीके का इस्तेमाल सिर्फ फोर और नाइन के मल्टीपल्स के लिए करते हैं और फिफ्टी के आगे हम वन तो लगाएंगे नहीं, क्योंकि फिफ्टी तो फोर और नाइन का मल्टीपल होता ही नहीं है, इसलिए हम फोर्टी नाइन को I L नहीं लिखते हैं। तो फोर्टी नाइन को लिखा कैसे जाएगा?
तो 49 को हम सोच सकते हैं कि 49 हमें मिलता है अगर हम 40 में ऐड कर दें, अगर हम 40 में 9 ऐड कर दें तो। और 40 और 9 ये तो हमें लिखने आता है। तो 40 ये बराबर होता है XL के। यहाँ पर XL का मतलब है कि हम 50 में से 10 घटा रहे हैं और 9 के लिए हम लिखते हैं IX। तो यहाँ पर XL IX ये रिप्रेजेंट करेगा 49 को। तो मैं उम्मीद करती हूँ आप समझ पाए होंगे कि हम Roman numbers को कैसे लिखते और पढ़ते हैं।